नमो तस्से भगवतो अरहतो। पुरुष है, सिद्ध पुरुष है, त्यागी है और वैरागी है।
तो babasahab अंबेडकर चाहते थे कि भारत बौद्धमय हो।
इसके कारणों में हमें जाना होगा।
वो हमारे रीति रिवाजों में घुसा हुआ है।
बुद्धा ने कहा संघम शरणम गच्छामि, babasahab ने कहा संघर्ष करो, तो मोहम्मद पैगंबर साहब ने कहा जिहाद करो। जिहाद का अर्थ आजकल अलग लगाते हैं, उसे कहते हैं ये तो बहुत बड़ा आतंकवादी है। जिहाद का मतलब है अपने समाज के लिए, अपनी कौम के लिए, उसके हक अधिकारों के लिए संघर्ष करो। जिहाद का मतलब यह है।
महापुरुष थे, हमारे जो भी विचार थे, जो भी हमारे आंदोलन थे।
क्योंकि एक गुरु की भावना क्या हो सकती है आप मेरे से ज्यादा जानते हैं।
होती है सबके घरों में। आदमी तो सुधर जाएगा, औरत को सुधारना बहुत ही आ,
मैं अब अगले वक्ता के रूप में Syed Asgar Ali जी टोंक से पधारे हैं, उन्हें आमंत्रित करना चाहूंगा, वो आए और अपने विचार रखें। Syed Asgar Ali साहब।
नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व लिकुल्लि उम्मतिन रसूल, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा रब्बना अल्हिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वर्ज़ुक़ना इत्तिबा व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबा, आमीन या रब्बल आलमीन। मंच पर तशरीफ़ फरमा अध्यक्ष महोदय जनाब <clears throat> सत्य प्रकाश जी भारती जी और तमाम आचार्य जी, आरको साहब, भंवर सिंह जी और तारा सिंह जी, सभी का मैं सम्मान करता हूँ। और आप सब लोग जो बैठे हुए हैं, आप सबको इस्लामिक तरीके से ग्रीटिंग करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसका मतलब यह है कि आप सलामत रहो, आप पर ईश्वर की दया दृष्टि रहे और आप पर कृपा बनी रहे। मान्य <clears throat> जो मंच संचालन कर रहे हैं उन्होंने इससे पहले बता दिया है कि हमें महात्मा बुद्ध और अंबेडकर जी के विचारों पर बात करनी चाहिए। और वाकया यह है कि ये चूंकि राष्ट्रीय बौद्ध महासभा है तो इसके अंदर इसी की चर्चा होनी चाहिए। तो जैसा कि मैं जानता हूं और जितना मैंने सुना और पढ़ा है कि कपिलवस्तु के शहजादे सिद्धार्थ गौतम बुद्धा, जिन्होंने अपनी कम उम्र के अंदर ही मंथन करना शुरू किया, उनके लिए सब कुछ मौजूद था, सारे सुख मौजूद थे, राजपाट मौजूद था, वो एक शहजादे थे, वो चाहते तो बहुत ही आराम वाली जिंदगी गुजर बसर कर सकते थे, लेकिन उन्होंने महसूस किया कि सर्वम दुखम, सब तरफ पेन ही पेन है, दुख है, ऑल is suffering, दुख दर्द, इस सबको ही यही वो विचार थे और यही वो दर्द था जो उनको जंगलों में ले गए और वहां जाकर उन्होंने तपस्या की। बौद्ध के मायने होते हैं आरिफ, आरिफ अरबी में हुआ और हिंदी में वो होगा जो ईश्वर को पहचान ले।
उन्होंने इन सब सवालों के जवाब मांगे और ईश्वर से मांगे, ईश्वर के आगे गिड़गिड़ाए और वहीं पर ही उन्होंने जो कह सकते हैं कि समाधि ली और कुछ ही दिनों के अंदर उनके ऊपर यह प्रकाश खुल गया कि यह धरती किस लिए बनाई गई है, यह आसमान किस लिए बनाया गया है। और सिर्फ राजपाट करना ही मकसद नहीं है, बल्कि एक चीज और उनको अलग से दी गई। और मुझे ये कहते हुए कोई शर्म महसूस नहीं हो रही है कि वो ईश्वर के अवतार थे, ईश्वर की एक खास नॉलेज उनके पास मौजूद थी और उसी नॉलेज और उसी रोशनी को लेकर जब वो आए तो ये हिंदुस्तान, ये भारत जो है वो ज्योतिमय हो गया। मैं ये कहना चाहता हूं, अगर मैं babasahab की जिंदगी पर नजर डालूं, babasahab का एक बहुत बड़ा कथन है, बार बार मैंने दोहराया है, वो कथन आप सब अच्छी तरह जानते हैं जो उन्नीस सौ छत्तीस के अंदर उन्होंने कहा कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, ये मेरे अधिकार बस की बात नहीं थी, लेकिन मैं हिंदू धर्म में नहीं मरूंगा, ये मेरे अधिकार क्षेत्र की बात है। हालांकि ये बात कहने के बाद भी आपको लगभग पच्चीस साल लग गए इस सोचने के अंदर कि मुझे किस तरफ जाना होगा। आप चैलेंजेस को गौर कीजिए कि वो बच्चा जो स्कूल में अगर जाता है तो उसको स्कूल के बाहर पाठशाला में बिठाया जाता है और वो दरी पट्टी अपनी खुद का टाट लेकर जाता है और उसे चपरासी जो है पानी ऊपर से पिलाता है, और जिस दिन अगर चपरासी नहीं है तो उन्हें प्यासा ही रहना पड़ता है। यह अनटचेबिलिटी के शिकार वो बचपन से ही थे, और वो नहीं बल्कि पूरी कम्युनिटी इसका शिकार थी। और मुझे बताने की जरूरत नहीं कि हम किस किस तरह से अत्याचार से रहे थे, यानी कि भारत के जो मूल निवासी लोग हैं वो लोग। यही चिंतन मनन एक तरफ तो ये और दूसरी तरफ आजादी की तहरीकें चल रही है, अंग्रेज भी यहाँ मौजूद है और एक बहुत बड़ा दबाव ब्राह्मणों का मौजूद है, उसके अंदर संविधान को तैयार करना और साथ ही अपने व्यक्तित्व को निखारने के लिए और अपने आप को एक धर्म की तरफ ले जाने के लिए, पूरी कम्युनिटी को एक रास्ता दिखाने के लिए उसका भी चिंतन मनन बराबर चल रहा है। हम अगर काम करते हैं तो अगर हम कोई बड़ा काम करने किसी शख्स को देखते हैं तो पता चलता है कि परिवार का खाना खा लिया, परिवार में ठीक से ध्यान ही नहीं दिया। अगर कोई बड़ा आदमी बनता है तो पता चलता है कम्युनिटी पे तो ध्यान ही नहीं दिया, बड़ा तो बन गया। यहाँ सारे चैलेंजेस उनके सामने थे, उसके बावजूद वो फैसला कर रहे थे कि मुझे किस तरफ जाना है। भारत के अंदर जो भी धर्म उस वक्त मौजूद थे, इंक्लूड इस्लाम, वो इतने शक्तिशाली नहीं थे। आर एस विद्यार्थी जी हैं जो हिंदू महासभा के, राष्ट्र बौद्ध महासभा के अध्यक्ष रहे दस साल, उन्होंने अपनी एक पुस्तक में लिखा है इस बात को कि वो जनबल चाहते थे कि मुझे जनबल मिले, धन बल मिले और सबसे बढ़कर मनोबल मिले, और ये सब चीजें जो थी ये हिंदुस्तान में उस वक्त नहीं थी। तो फिर उन्होंने वो अपने आप को एक ऐसे जर्जर हॉल के अंदर महसूस कर रहे थे जिसकी छत गिरने वाली, और जब जाहिर सी बात है जब छत गिरने वाली है और वो बीमार आदमी है तो वो फिर दीवारों की तरफ बढ़ता है। तो वो दीवारों की तरफ बढ़े और आसपास के मुल्कों को देखा कि चीन के अंदर बौद्ध धर्म है, जापान में बौद्ध धर्म है और दूसरी जगह बौद्ध धर्म है। तो उन्होंने ये फैसला किया कि मैं बौद्ध धर्म में जाऊंगा क्योंकि यहां से मुझे वो मनोबल भी मिल सकता है और हमें वो जनबल भी मिल सकता है। तो आपने फिर वो ऐलान किया और वो जो समझते थे कि ये मेरे समाज को जो कि बीमार समाज है उसको जो मैं औषधि दे रहा हूं, ये बौद्ध धर्म, ये कितना सक्सेसफुल होगा, ये देखने के लिए वो ज्यादा दिन दुनिया में नहीं रहे। एक महीना बाईस दिन बाद वो यहां से चले गए।
और उसके नतीजे क्या हुए, उसी वक्त ही महसूस ये होता है कि पूरी पूरी कम्युनिटी बौद्ध धर्म में नहीं गई, हमारी शक्ति बढ़ गई, बीस परसेंट हम गए, अस्सी परसेंट यहीं रह गए। आज भी ये जो कम लोग यहाँ बैठे हुए हैं, इसकी वजह कहीं ना कहीं ये भी मौजूद है कि पूरे के पूरे लोग ना तो बौद्ध भी हुए और ना ही फिर वो बहुजनी रहे। अंबेडकर विचारधारा के नाम पर हम एक जगह जमा हो जाते हैं, लेकिन हमें जमा होना चाहिए धर्म की बुनियाद पे, धर्म की बुनियाद पे, दीन की बुनियाद पे। मैंने एक आयत पढ़ी, कुरान की एक आयत, वलिकुल्लि उम्मतिन रसूल, कि हमने हर हर समुदाय में एक अवतार, एक रसूल जरूर भेजा है और वो अवतार और वो रसूल जो है उन्हीं की जबान, उन्हीं की भाषा बोलता हुआ आया है। तो एक बात और समझ लीजिए, ईश्वर का लोग इनकार कर सकते हैं लेकिन इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि ये मानव जाति, समस्त मानव जाति एक आदम या एक स्वयंभू मनु की संतान है। स्वयंभू मनु यानी खुद से पैदा किया गया मनु, और शतरूपा, वो शतरूपा जो कि जितने भी मानव है उन सबकी माँ है और जिसे हम आदम हव्वा कहते हैं, और एडम और इविल्स ये दूसरे ईसाई लोग कहते हैं। ये सभी लोग जो है आदम और हव्वा की संतान है। हम सब जो है मानव जाति एक एक ही पैर की संतान है, ये बात सत्य है। और वो आदमी आदम जो था उसको जब स्वर्ग लोक से इस धरती पर भेजा गया तो भारत देश का सिलेक्शन हुआ कि इसको भारत में उतारा जाए। तो मानवता भारत से शुरू हुई है, इंसानियत भारत से शुरू हुई है, धर्म भारत से शुरू हुए हैं, इस्लाम भारत से शुरू हुआ है। तो ये भारत तमाम दुनिया के मुसलमानों के लिए पुण्य भूमि है। हमारे लिए जन्मभूमि हो सकती है, कर्म भूमि हो सकती है, क्योंकि हमारा जन्म यहाँ हुआ है, हमें यहाँ कर्म करने हैं, लेकिन पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए खासकर यह भारत पुण्य भूमि है, मुकद्दस जमीन है, क्योंकि उनके पहले अवतार, पहले नबी, पहला इंसान भारत के अंदर उतरा। इस्लाम कंप्लीट अरब में जाकर हुआ है। मोहम्मद साहब अंतिम अवतार है, पहले नहीं, मोहम्मद साहब अंतिम अवतार है। लोग अपने उसके ज्ञान की वजह से, सोर्सेस की वजह से ये समझते हैं कि मोहम्मद साहब पहले इस्लाम के पैगंबर है और चौदह सौ साल पहले इस्लाम आया है। नहीं, मोहम्मद साहब अंतिम अवतार है। यह कैसे मुमकिन है कि एक एक ईश्वर एक समय में एक मानव को कोई और धर्म दे दे और दूसरे समय में दूसरे मानव को दूसरा धर्म दे दे? तो ये कैसे मुमकिन है कि उसकी मुक्ति उसको मानकर हो और इसकी मुक्ति इसको मानकर हो? यानी कि अगर अगर मूसा अलैहिस्सलाम आनकर ये कहते हैं कि मेरे मानने वाले ही सिर्फ मुक्ति पाएंगे, और उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम या महात्मा बुद्ध आनकर कहते हैं कि मेरे मानने वाले पाएंगे, और फिर ईसाई कहते हैं कि मेरे मानने वाले पाएंगे, और मोहम्मद साहब कहते हैं मेरे मानने वाले पाएंगे। ईश्वर एक ही है, धर्म एक ही है, और उसी की शिक्षा महात्मा बुद्ध ने दी। जितनी भी स्क्रिप्चर है अपने बौद्ध समाज की और गोस्पल और बुद्ध है जो है और जो बुक ऑफ ईस्ट जो है, उन सब के अंदर और जितनी भी स्क्रिप्चर्स हैं, स्क्रिप्चर्स के अंदर ये बात लिखी हुई है और ये बात बताई गई है कि मैं अंतिम बुद्धा नहीं हूं। जब उनसे पूछा गया, सत्संगी ने पूछा कि हम आपके बाद किसको मानकर हिदायत पाएंगे, तो उन्होंने कहा कि मैं अंतिम बुद्धा नहीं हूं, मैं तो कुछ सौ लोगों का बुद्धा हूं, एक बुद्धा और आएगा जो हजारों लोगों का बुद्धा होगा और उसका नाम मैत्री होगा। मैत्री के माने कंपेशन, लव, रहम, मतलब दयावान, वो दयावान होगा। हम ये सबक क्यों भूल गए?
वो ये सबक हम क्यों भूल गए कि वो जो अंतिम आने वाला है, जो आएगा, उसकी हमने क्या तैयारी की है, हमने क्या किया। हमारे पास जो चौबीस करोड़ देवी देवता थे उसमें दो मूर्तियां और बढ़ा ली, हमने तो यही किया सब। तो इस बात को हम समझे कि जो महात्मा बुद्ध की शिक्षाएं थी और जो हर जो कि स्क्रिप्चर्स में मौजूद है, उसका हम मुताला करें कि ये अंतिम बुद्ध कौन है, ये कौन से समय काल में आ सकता है, उसके लिए हमारी क्या तैयारी है। उसका नाम मैत्री है तो वो ये अर्थपूर्ण नाम क्यों रखा गया है, और ये दयावान और ये रहम वाला व्यक्ति दुनिया में कौन हो सकता है। यही बात यदि babasahab इसीलिए बौद्ध धर्म की तरफ गए कि वो एक रास्ता आपको दे गए कि आपको हमेशा चिंतन और मनन करना है। यही बात कहकर मैं बात समाप्त करता हूं। कोई बात अगर गलत लगी तो मैं माफी चाहता हूं। और एक ये संदेश है कि हमें चिंतन और मनन करना चाहिए और उस अंतिम संदेश की राह देखनी चाहिए, उसके लिए तैयारी करनी चाहिए। जय भारत, जय भीम।
अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका भाई Syed Asgar Ali टोंकी। आप मुझे यूट्यूब चैनल पे सर्च कर सकते हैं Syed Asgar Ali के नाम से।